टेक्नोलॉजी के इस बदलते दौर को अगर हम प्रयोगों का दौर कहें तो गलत नहीं होगा। यदि फिल्मों की बात करें तो इन प्रयोगों में फिल्मों का स्वरूप बदल रहा है। वहीं दूसरी तरफ फिल्मों को अलग अलग धाराओं में बांटने वाली लकीरें अब धुंधली होने लगी हैं। फिल्मों के स्वरूप के साथ साथ नायक के व्यक्तित्व और स्वरूपों में बदलाव दिखाई देने लगा है। निरंतर नई कहानियों और नए किरदार को दर्शक अब खुले दिल से स्वीकार करने लगे हैं। इन कहानियों और इन किरदारों को अपने अभिनय से जीवंत कर देने वाले ढेरों नए चेहरे अपनी एक अलग पहचान बनाने में कामयाब रहे हैं। आम नायकों की परिभाषा से अलग ऐसा ही चेहरा जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, उस चेहरे का नाम है pankaj tripathi, जिसने अपनी काबिलियत से हर किसी के दिल में एक अलग जगह बना ली है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मेश और आप देख रहे हैं naarad tv. इस खास सेगमेंट में आज हम चर्चा करेंगे अभिनेता pankaj tripathi के जीवन से जुड़े कुछ रोचक किस्सों के बारे में। अपने मौलिक अभिनय से सबको अपना कायल कर देने वाले जाने माने अभिनेता pankaj tripathi का जन्म पाँच सितंबर उन्नीस सौ छिहत्तर को बिहार के गोपालगंज के बेलसंद नामक छोटे से गांव में हुआ था। पंकज के पिता का नाम श्री बनारस तिवारी है, जो कि एक साधारण से किसान हैं। उनकी मां श्रीमती हेमवंती हैं। परिवार में पंकज के अलावा उनके तीन भाई और दो बहनें हैं। पढ़ाई के साथ साथ पंकज का अभिनय के प्रति हमेशा से एक अलग लगाव रहा है। उन्होंने बचपन से ही अपने अभिनय की शुरुआत कर दी थी। पंकज ने अपने गांव में छठ त्योहार पर आयोजित होने वाले कई नाटकों में लड़की का किरदार निभाया था, जिसे वहां के लोग खूब पसंद किया करते थे। दोस्तों, आपको ये जानकर बहुत ताज्जुब होगा कि अभिनय के हर माध्यम में अपनी छाप छोड़ देने वाले पंकज, चाहे रंगमंच हो, टीवी हो, फिल्मी पर्दा हो या वेब सीरीज, अपने हाई स्कूल तक की पढ़ाई के दौरान वो फिल्मों से अनभिज्ञ थे, क्योंकि उस दौरान उनके घर में ना तो टीवी था ना आसपास कोई सिनेमा हॉल। जो सबसे करीब सिनेमा हॉल था वो उनके गांव से तकरीबन बीस किलोमीटर दूर था। दोस्तों, पढ़ाई के दौरान पंकज बचपन में आर एस एस के सदस्य भी बन गए थे। वो विभिन्न शाखाओं में नियमित रूप से सक्रिय रहे थे। वो आर एस एस की सांस्कृतिक गतिविधियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया करते थे। साथ ही साथ खेती के काम में वो अपने पिता का हाथ भी बटाते थे। प्राथमिक शिक्षा पूरी करने के बाद पंकज के पिता ने कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के लिए उन्हें पटना भेज दिया था, जहां पंकज ने पटना कॉलेज से हिंदी से स्नातक की डिग्री ली। स्नातक की पढ़ाई के दौरान पंकज राजनीति में भी काफी सक्रिय रहे। वे छात्र संगठन ए बी वी पी में शामिल हुए और कई छात्र आंदोलनों में भाग भी लिया। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ऐसे ही एक आंदोलन की वजह से पंकज को तकरीबन एक हफ्ते तक जेल की हवा खानी पड़ी थी। दोस्तों, पंकज एक सक्रिय छात्र नेता और कुशल वक्ता तो थे ही, लेकिन कम ही लोगों को पता होगा कि वो एक अच्छे खिलाड़ी भी रह चुके हैं। उन्होंने कई प्रतियोगिताओं में अपने कॉलेज की ओर से हाई जंप और सौ मीटर स्प्रिंट में कॉलेज का प्रतिनिधित्व किया है। पटना में पढ़ाई के दौरान उन्होंने ढेरों नाटक और फिल्में देखी, जिसके कारण अभिनय के प्रति उनकी दिलचस्पी जाग उठी। बताया जाता है कि एक बार नाटक अंधा कुआं देखने के बाद वो भावुक होकर रो पड़े। उन्होंने उसी वक्त नाटकों में सक्रिय होने की ठान ली। वर्ष उन्नीस सौ पंचानबे में उन्हें पहली बार नाटक लीला नंदलाल में मौका मिला, जिसमें उन्होंने एक स्थानीय चोर की बहुत छोटी सी भूमिका निभाई थी। इस नाटक को एन एस डी के पास आउट विजय कुमार ने निर्देशित किया था। पंकज के अभिनय को दर्शकों के साथ साथ मीडिया से भी खूब वाहवाही मिली। पंकज अपने द्वारा किए गए अभिनय के बारे में हर किसी से राय मांगा करते थे और जो खामियां होती थी उसे दूर करने और खुद को निखारने में लग जाया करते थे। उनकी यही लगन और निष्ठा उनके अभिनय में साफ साफ नजर आती है। वर्ष उन्नीस सौ छियानबे के बाद pankaj tripathi एक नियमित रंगमंच कलाकार बन गए और चार साल तक उन्होंने थिएटर ही किया। दोस्तों, अभिनय के क्षेत्र में करियर बनाने से पहले pankaj tripathi ने हाजीपुर से होटल मैनेजमेंट का कोर्स किया और पटना के होटल मौर्या में दो साल तक काम भी किया। होटल मौर्या में काम करने के दौरान पंकज से जुड़ा एक दिलचस्प और मजेदार किस्सा है, जिसे दमदार अभिनेता मनोज वाजपेयी जी ने टेलीविजन के एक शो में बताया था। इस किस्से को सुनकर यकीनन आपको भी बहुत मजा आएगा। फिल्म गैंग्स ऑफ वासेपुर, जिसमें अभिनेता मनोज वाजपेयी और pankaj tripathi दोनों ने साथ काम किया है। एक दिन शूटिंग के दौरान फुर्सत के क्षणों में मनोज वहीं बैठे हुए थे। उसी वक्त पीछे से खैनी रगड़ते हुए पंकज धीरे से उनके पास आकर बैठ गए। बड़े ही मूड में कहा, मनोज भाई एक बात बताएं आपसे। मनोज ने कहा, हाँ हाँ बता। पंकज ने थोड़ा मुस्कुराते हुए कहा, आप पटना के मौर्य होटल में रुके थे, याद है ना? मनोज ने कहा, हाँ, क्यों? पंकज ने पूछा, एक बार जब आप आए थे तो वहां से आपका कोई सामान गायब हुआ था क्या? मनोज बोले, हाँ, मेरा एक चप्पल, खैर जो भी है, मुझे मिला नहीं। पंकज ने थोड़ा झिझकते हुए कहा, हम वहां काम किया करते थे और वो चप्पलवा भी हम ही लेके चले गए थे। मनोज के आश्चर्य से पूछने पे कि ऐसा क्यों किया, पंकज ने खुशी से कहा, हमको लगा गुरुजी आए हैं तो कोई सामान इनकी निशानी के तौर पर रख लें। ये घटना जहां एक और हमारे मन को गुदगुदाती है तो दूसरी तरफ पंकज के गुरु प्रेम को भी दर्शाती है। पंकज दिवंगत अभिनेता इरफान खान के भी प्रशंसक हैं। उनका कहना है कि शायद ही कोई इरफान साहब का ऐसा फैन हो जिसने उनकी हर फिल्म देखी है। पंकज का कहना है उन्होंने न सिर्फ इरफान की हर फिल्म देखी है बल्कि उनसे बहुत कुछ सीखा भी है। अपनी नेचुरल एक्टिंग का श्रेय वो इरफान खान साहब को ही देते हैं। थिएटर से जुड़े रहने के लिए pankaj tripathi रात में होटल में काम किया करते थे और सुबह सुबह थिएटर किया करते थे। तकरीबन दो सालों तक ऐसा ही चला। फिर उन्होंने होटल का काम छोड़ दिया और कुछ दिनों जूते बेचने का काम भी किया। ये समय पंकज के जीवन के सबसे कठिन दौर में से एक था। उस मुश्किल दौर को याद करते हुए पंकज एक इंटरव्यू में बताते हैं कि पटना में उनके एक कमरे वाला मकान उन्हें आज भी याद है। एक दिन तेज तूफान आया और उनके मकान की टीन शेड वाली छत उड़ गई और वो छत की जगह खुले आकाश के नीचे खड़े रहे थे। ऐसे बुरे हालातों के बीच रहने के बावजूद उनका अभिनय के प्रति जुनून कम नहीं हुआ। वर्ष दो हज़ार एक में उन्होंने अभिनय का विधिवत प्रशिक्षण लेने के लिए नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में एडमिशन लिया, जहां उनका सिलेक्शन भी हो गया। वर्ष दो हज़ार एक से दो हज़ार चार तक एन एस डी में नाटक की पढ़ाई पूरी करने के बाद वो पटना लौट आए और चार महीने थिएटर में काम किया। फिर सोलह अक्टूबर वर्ष दो हज़ार चार को फिल्मों में अपनी किस्मत आजमाने मुंबई निकल गए। मुंबई में pankaj tripathi की शुरुआत छोटे पर्दे से हुई। उन्होंने बाहुबली, गुलाल और सरोजनी आदि धारावाहिकों में काम किया और अपने अभिनय की छाप छोड़ी। उन्होंने वर्ष दो हज़ार चार से दो हज़ार दस तक टेलीविजन में कई तरह की भूमिकाएं अदा करने के साथ ही विज्ञापनों में काम भी किया, जिसमें टाटा टी का विज्ञापन प्रमुख है। कम लोगों को ही पता होगा कि पंकज की फिल्मों में अभिनय की शुरुआत एन एस डी के दौरान दो हज़ार तीन में बनी एक कन्नड़ फिल्म चिगुरिडा कनासू से हो गई थी, लेकिन रोल इतना छोटा था कि फिल्म में उन्हें कोई क्रेडिट नहीं दिया गया। इसलिए उनकी पहली फिल्म दो हज़ार चार में प्रदर्शित रन को ही माना जाता है। इस फिल्म में वो बहुत छोटे से किरदार में थे। इसके बाद वो ओमकारा और अपहरण जैसी कई फिल्मों में छोटे मोटे किरदारों में नजर आए, पर इन फिल्मों में उनके काम को नोटिस जरूर किया गया। उनके अभिनय को असल पहचान मिली वर्ष दो हज़ार बारह में प्रदर्शित अनुराग कश्यप की गैंग्स ऑफ वासेपुर से। इस फिल्म में उनके किरदार को दर्शकों ने खूब पसंद किया। इस फिल्म में पंकज को काम मिलने का किस्सा भी बड़ा ही रोचक है। जिस वक्त पंकज धारावाहिक गुलाल की शूटिंग में व्यस्त थे, उसी दौरान उन्हें मशहूर कास्टिंग डायरेक्टर मुकेश छाबड़ा ने गैंग्स ऑफ वासेपुर के ऑडिशन के लिए बुलाया। हालांकि फिल्म के निर्देशक अनुराग कश्यप उनके ऑडिशन से पूरी तरह संतुष्ट नहीं थे, फिर भी मुकेश छाबड़ा द्वारा समझाने के बाद पंकज को सुल्तान की भूमिका सौंप दी गई, जिस पर वो पूरी तरह से खरे उतरे। फिर गैंग्स ऑफ वासेपुर के बाद pankaj tripathi ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। एक के बाद एक तकरीबन हर दमदार फिल्मों में वो अलग अलग किरदारों में नजर आते रहे। फिल्मों के अलावा उन्होंने कई सफल वेब शोज में भी अभिनय किया है, जिनमें सेक्रेड गेम्स और मिर्जापुर प्रमुख हैं। इन सीरीज में pankaj tripathi की एक्टिंग को लोगों ने खूब सराहा। पंकज ने तकरीबन साठ से अधिक टीवी शोज में काम किया है और अब तक साठ से ज्यादा फिल्मों में नजर आ चुके हैं। pankaj tripathi के अनुसार मुंबई में उन्हें उतना संघर्ष नहीं करना पड़ा, या यूं कहें कि उन्होंने काम खोजने में कोई जल्दबाजी नहीं की और ना ही बहुत बड़ा अभिनेता बनने का ख्वाब देखा, इसीलिए उन्हें कभी संघर्ष का कष्ट समझ में ही नहीं आया। अपने संघर्ष के बारे में बताते हुए एक इंटरव्यू में पंकज ने बताया था कि मुंबई में उनकी ज्यादा दुखद कहानियां नहीं रही। आप मेरे संघर्ष के बारे में पूछेंगे तो कोई ऐसा इतिहास नहीं है कि मैं फुटपाथ पर सोया था, कई दिनों भूखा रहा था। ये इसलिए संभव हो सका क्योंकि मेरी पत्नी मृदुला ने घर की सारी जिम्मेदारियां उठा ली थी। मैं तो सबसे यही कहता हूं कि वो घर की पुरुष हैं, वो अपनी सफलता का श्रेय अपनी पत्नी को ही देते हैं। अपने एक इंटरव्यू में pankaj tripathi ने बताया था कि सोलह अक्टूबर साल दो हज़ार चार को छियालीस हजार रुपए लेकर वो मुंबई पहुंचे थे और पच्चीस दिसंबर दो हज़ार चार को उनकी जेब लगभग खाली हो चुकी थी।
इस दिन को याद करते हुए pankaj tripathi ने कहा कि वो इस तारीख को कभी नहीं भूलेंगे, क्योंकि इस दिन उनकी पत्नी का जन्मदिन होता है और उस दिन उनके पास अपनी पत्नी को ना तो तोहफा खरीदने के लिए पैसे थे और ना ही केक खरीदने के लिए। दोस्तों, पंकज जब दो हज़ार चार में मुंबई आए थे तो वो शादीशुदा थे और उनकी पत्नी मृदुला भी उनके साथ ही आई थी। मुंबई आकर मृदुला जी ने गोरेगांव के एक स्कूल में बतौर अध्यापिका नौकरी कर ली। मृदुला और पंकज के प्रेम विवाह से जुड़ा बड़ा ही रोचक किस्सा है, जिसका जिक्र उन्होंने कई बार किया है। पंकज ने बताया कि कैसे उन्हें मृदुला से बिना देखे ही प्रेम हो गया था। उन्होंने बताया कि वर्ष उन्नीस सौ बानबे में मृदुला के गांव में सुलभ शौचालय बनना और सुलभ शौचालय बनवाने में एक्सपर्ट पंकज के भाई ने मृदुला के गांव में अपने एक मिस्त्री को शौचालय का एस्टिमेट लेने के लिए भेजा, जहां उस मिस्त्री की नजर मृदुला जी पर पड़ गई और वापस आकर उसने पंकज से मृदुला जी की इतनी तारीफ कर दी कि बिना देखे ही उनको मृदुला से प्यार हो गया। मिस्त्री ने उनको बताया कि उधर एक लड़की है एकदम हिरनी की माफिक। पंकज मृदुला की याद में रोमांटिक गाने गा गा कर रोया करते थे। उन्होंने बताया कि जिन गानों को सुनकर वो नाइन्टीज़ के दौर में रोते थे, उन गानों पर अब बात करके हंसा करते हैं। और आखिर वो दिन आ ही गया जब पंकज ने मृदुला को साक्षात भी देख लिया। संयोग से मृदुला के भाई की शादी पंकज की बहन से तय हो गई और चौबीस मई उन्नीस सौ तिरानबे को पंकज की बहन का तिलक निर्धारित हुआ। तिलक के दिन हाथ में नारियल और पान का पत्ता लिए पंकज की निगाहें पंडित जी के मंत्र के बीच इधर उधर उस हिरनी को तलाश रही थीं, जिसका जिक्र उनके मिस्त्री ने किया था। पंकज ने बताया कि अचानक ऐसा लगा कि दो सौ से दो सौ पचास की भीड़ अचानक खत्म हो गई। मैं अकेला नारियल लिए बैठा हूं और वो खाली आंगन में चलते हुए आई, हिरनी की तरह कुचाले भरते हुए, और चली गई, बिल्कुल किसी फिल्मी सीन की तरह। पंकज ने बताया कि दोनों की सोच में कोई मेल नहीं था, बस एक ही समानता थी और वो ये थी कि दोनों साहित्य का शौक रखते थे और पंकज ने साहित्य की मदद से ही मृदुला का दिल जीत लिया। पंकज ने बताया कि उनकी शादी में बड़ी मुश्किलें आईं क्योंकि मृदुला की मां नहीं चाहती थी कि ये शादी हो। उन्होंने बताया कि लड़की की मां शादी के खिलाफ थी। उनको लगता था कि नाटक नौटंकी करता है, कभी होटल में काम करता है, कभी जूते बेचता है। कुछ वर्षों बाद मृदुला के घर वालों ने उनकी शादी कहीं और तय कर दी। एक इंटरव्यू में मृदुला जी ने बताया था कि पंकज मेरे भैया और भाभी के साथ मेरे होने वाले दूल्हे के घर गए। उन्होंने बताया कि ये जोड़ी मेरे लिए अच्छी रहेगी, मुझे भौतिक सुख मिलेगा। मैं इस बात का अर्थ नहीं समझी। तब पंकज जी ने मुझे समझाया कि मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में तुम अच्छा जीवन जियोगी, लेकिन मेरे जैसा इंसान तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा। इस तरह हमारे बीच नोक झोंक चलती रही और फिर हमने बड़े जतन करके वो शादी तोड़वाई। पंकज के N S D third year में हमने शादी का फैसला ले लिया। पंद्रह जनवरी दो हज़ार चार को पंकज और मृदुला ने विवाह कर लिया। पंकज और मृदुला की एक बेटी है जिसका नाम आशी है, जो अब किशोरावस्था में प्रवेश कर चुकी है। मृदुला जी स्कूल की नौकरी त्याग कर घर और पंकज के ऑफिस दोनों की जिम्मेदारियां संभाल रही हैं। पंकज के व्यस्त होने पर मृदुला उनकी नई फिल्मों की स्क्रिप्ट पढ़ा करती हैं। पंकज के एड शूट, फिल्मों के प्रमोशन से लेकर उनका पूरा शेड्यूल बनाने तक हर छोटा बड़ा काम किसी मैनेजर की तरह मृदुला ही हैंडल करती हैं।
दोस्तों, पंकज के अभिनय के ना सिर्फ दर्शक बल्कि फिल्म मेकर्स भी कायल हैं। क्या नए क्या पुराने। मशहूर अभिनेता और निर्देशक satish kaushik जी का कहना है कि अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म कागज से उन्हें एक निर्देशक के रूप में उभरने का मौका मिला है और इसका श्रेय फिल्म के मुख्य अभिनेता pankaj tripathi को ही जाता है, जिन्होंने इस फिल्म में नई ऊर्जा डाली है। दोस्तों, आने वाले वक्त में pankaj tripathi फिल्म कागज के अलावा ढेरों फिल्मों और वेब सीरीज में नजर आने वाले हैं। naarad tv भी ऐसे दमदार अभिनेता pankaj tripathi जी को उनकी आने वाली फिल्मों के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं देता है और उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता है। हमें उम्मीद है कि आपको आज का ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। ऐसे तमाम रोचक वीडियोस देखते रहने के लिए देखते रहें naarad tv.